हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल स्टडी फॉर Ssc में। गाइस, आज का वीडियो हमारा थोड़ा अलग टॉपिक पर है। हमेशा की तरह कोई नई अपडेट नहीं आई है आज, या फिर कोई केस से रिलेटेड या वेबसाइट पे नई नोटिस भी नहीं है। ये वीडियो रिलेटेड होगा आपकी स्ट्रेटेजी से, जो आके आपका एग्जाम कल होने वाला है। आज मैं 11 तारीख को वीडियो बना रहा हूँ, 12 तारीख को आपका cpo का एग्जाम है और आने वाले कुछ ही समय में आपका cgl का भी एग्जाम है। तो किस तरह से एग्जाम अटेम्प्ट करना है, किस तरह से लास्ट के एक दो दिनों में आपको काम करना है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है, एग्जाम हॉल में बैठकर टाइम को किस तरह से मैनेज करना है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती हैं। तो जिनका एग्जाम आने वाले एक दो दिनों में सोलह तारीख के आसपास जिनका एग्जाम होने वाला है, अब वो इन चीज़ों का ध्यान रखें कि अब उन्हें क्या करना है, कितना स्ट्रेस लेना है या पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, और एग्जाम में टाइम टेबल किस हिसाब से सेट करना है अपना सब्जेक्ट वाइज। तो इन सारी चीज़ों पर हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताऊं, ठीक है। टॉपिक्स पर हम लोग बाद में जाएंगे। सबसे पहले आपको क्या नहीं करना है ये चीज़ें ध्यान में रखो। पचास बार पता होने के बावजूद आपको ये चीज़ें होती ही हैं बार बार। यहाँ पर साफ साफ लिखा है, do not bring mobile phone and other electronic gadgets inside the examination hall. देखो एक चीज़ आपको बताऊँ, अगर आप दूर से ट्रैवल करके जा रहे हो अपने एग्जामिनेशन सेंटर में, तो आपको इस चीज़ का प्रॉब्लम वहाँ पर होता ही है, आपको आपका मोबाइल तो कैरी करना ही पड़ता है। और इन्होंने साफ साफ कहा है नीचे, और अगर नीचे पढ़ेंगे हम लोग तो पूरा पढ़ने का तो टाइम नहीं है, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, बट मैंने पूरा पढ़ लिया है। इन्होंने कहा है कि ये किसी तरह की जिम्मेदारी नहीं लेते, आपके साथ में कोई सामान है तो आप कुछ भी मत लेके आओ, बस एक ड्रेस में आपको वहाँ पर जाना है, पेन पेपर कुछ भी नहीं लेके जाना है आपको, सब वो लोग प्रोवाइड करेंगे। लेकर क्या जाना है वो यहाँ पर इन्होंने बताया है, must bring a photograph, ID card in original along with two passport size photograph. देखो फोटोग्राफ आपको दो लेके जाना है, वो भी करंट फोटो होना चाहिए, दो से ज़्यादा ही आप रखो, हो सकता है किसी फोटो पे दाग वगैरह रहा और वो लोग वहाँ पर अलाउड नहीं करेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और उस टाइम पे क्लोजिंग टाइम आपकी आ जाती है, उसके बाद एक मिनट भी लेट होता है तो वो लोग एंट्री अंदर नहीं देते हैं। आ, ठीक है, देखो यहाँ पर लिखा भी है, candidates will not be allowed entry after entry closing time on any ground. ठीक है, किसी भी तरह से मैंने अपनी आंखों से भी देखा है कि वहाँ पर एक दो मिनट लेट होने के बावजूद वो लोग वापस भेज देते हैं, बच्चों को एग्जाम नहीं कंडक्ट करवाते हैं। आपका क्लोजिंग टाइम टू थर्टी का है। तो आप जो मोबाइल वगैरह गैजेट्स आपके साथ में होंगे, मोबाइल होगा, पेन होगा, डेफिनेटली बैग होगा आपके पास, आपका आईडी प्रूफ होगा, ठीक है, तो इन सारी चीज़ को रखने के लिए वहाँ पर जगह मिलती है। लेकिन बस ये एक फॉर्मेलिटी के तौर पे ये लोग आपको बताते हैं कि आपको इन सारी चीज़ों की जिम्मेदारी हम लोग नहीं लेंगे, बट वहाँ पर रखने के लिए जगह मिलती है। तो आप लोग अपने साथ पैसा या लेडीज़ होंगी तो जेवर, ये सारी चीज़ें न लेके जाएँ अपने साथ में, या फिर बहुत मिनिमम जो भाड़े में लगता है उतना ही रखें, ठीक है। चलो, तो ये तो चीज़ें हो गई। अभी मैं आपको टाइम मैनेजमेंट एक्सप्लेन करूंगा, किन चीज़ों का ध्यान रखना है वो तो आपको बता दिया मैंने। यहाँ पर मैंने लिया है 25 मार्क्स के हिसाब से मैंने पकड़ा है, यानी cgl के हिसाब से। अब जो cpo वाले बच्चे हैं वो इसी को डबल कर लेंगे, 25 का 50 मार्क्स कर लेंगे। जहाँ पे मैं टाइम 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट बताऊंगा वो उसको डबल कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि cgl cpo दोनों बच्चों को समझ में आना चाहिए, उस हिसाब से मैंने ये वीडियो बनाई है। तो वीडियो को पहले तो आप लोग लाइक कर दो और शेयर अपने ग्रुप में ज़रूर कर देना, क्योंकि जितने ज़्यादा लाइक्स और शेयर होंगे वीडियो पे उतना ही मोटिवेशन हमको मिलेगा, ठीक है, क्योंकि हम लोगों के लिए तो वही आपकी फ़ीस होती है, कोई अलग से तो फीस चार्ज नहीं करते, ठीक है। तो चलो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग। देखो सबसे पहले आपके सामने एक दिन बचा हुआ है एग्जाम में, दो दिन बचा हुआ है। अब आपको थोड़ा सा यहाँ पर रिलैक्स लेना है और आज दिन भर अगर कल आपका एग्जाम है तो आज आपको दिन भर बैठ के सोचना है, परसों एग्जाम है तो कल बैठ कर सोचना है कि आपका जो कल एग्जाम है आपने जितना पढ़ना था उतना आपने तो पढ़ लिया, अब कुछ नया नहीं पढ़ना है। इवन मैं ये बोलूँगा कि अब कुछ नहीं पढ़ना है, अब थोड़ा सा दिमाग को रिलैक्स करो, मम्मी पापा से मिलो, बातचीत करो, दुआएं लो उनकी, ठीक है, अच्छे विशेष लो, किसी गरीब को कुछ खिला दो, कुछ पैसा हो सकता है तो पैसा दे दो, खिला दोगे तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। अच्छे काम करो, यानी मन को जो अंदर से सुकून होता है अपना, वो सुकून प्रोवाइड करो। उसके बाद सोचो कि अब मुझे एग्जाम देना है, जो पढ़ना था मैंने तो पढ़ लिया, पढ़ने के बाद अब मुझे एग्जाम अटेम्प्ट करना है। अब मैंने जो पढ़ा है, मुझे जो शॉर्ट टाइम मुझे 60 मिनट का दिया गया है, 60 मिनट में मुझे जो 100 क्वेश्चन करने हैं, इन 100 क्वेश्चन को मैं किस तरह से करूंगा। आता तो मुझे सब है, लेकिन इस टाइम के अंदर वो मैनेज होना चाहिए। उस टाइम पर इतना स्ट्रेस होता है और दो चीज़ें होती है वहाँ पर, हैंगिंग की प्रॉब्लम, कंप्यूटर कभी कभार आपका हैंग होता है और कंप्यूटर हैंग हो ना हो, आपका दिमाग किसी ना किसी क्वेश्चन पे हैंग हो जाता है। और ऐसा टाइम आता है कभी कभी कि टू प्लस टू आपको फोर लिखने में भी प्रॉब्लम होने लगती है वहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। इसलिए एग्जाम का जब हम लोग टाइम मैनेज करेंगे, अभी किस तरह से एग्जाम अटेम्प्ट करना है, कौन सा सब्जेक्ट पहले और कौन सा बाद में लेना है, वो मैं आपको बताऊंगा। उसके पहले बता दूं कि आपको 60 मिनट लेकर चलना ही नहीं है एग्जाम में, आपको लेकर चलना है 55 मिनट्स। बाकी जो 5 मिनट्स हम लोगों ने यहाँ पर छोड़े हैं, ये 5 मिनट किस लिए छोड़े हैं? आपका बफरिंग जब आप नेक्स्ट करते हो तो किसी किसी पीसी पर बफरिंग होती है, उस बफरिंग में 1 2 3 सेकंड लगता है, तो आप 100 क्वेश्चन आप स्किप करोगे या नेक्स्ट करोगे तो बफरिंग एक एक सेकंड की भी होगी, तो आपका 2 मिनट वहां पर चला जाएगा। इसी तरह से बीच में आपको प्यास लग गई, आपका दिमाग हैंग हो गया, आपका कंप्यूटर हैंग हो गया, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ गया। एडमिट कार्ड के लिए वो लोग कभी कभार आ जाते हैं बीच में फोटो चिपकाने, ये काम वो काम करने, अगर पहले नहीं हुआ रहा तो इन सारे काम्स के लिए आपको 5 मिनट छोड़ के रखना है, ठीक है। और अगर नहीं लगता है आपको 5 मिनट आखिरी में बच जाते हैं तो यह आपके लिए गुड न्यूज़ है, ठीक है। अभी चलते हैं हम लोग किस तरह से एग्जाम को अटेम्प्ट करेंगे इस टॉपिक पे। तो एग्जाम हॉल में बैठोगे तो आपको सबसे पहले ये चेक करना है, देखो अपनी अपनी स्ट्रेटेजी होती है। जो आपको पहले अगर English से स्टार्ट होता है वहाँ पर एग्जाम, तो आप English से स्टार्ट करोगे, और जो सीक्वेंस में एग्जाम दिया हुआ है उन्होंने, मिक्स तो आएगा नहीं, अलग-अलग ही आएगा, तो जो उन्होंने दिया हुआ है क्वेश्चन उस हिसाब से आप सॉल्व करते हो, या फिर कोई English Maths पहले करता है, जीए Reasoning बाद में करता है। लेकिन मैं स्ट्रेटेजी अपने हिसाब से बता रहा हूँ, अगर आपको न पसंद आए तो आप अपने हिसाब से भी अगर आपने कुछ अच्छा बना के रखा है तो फॉलो कर सकते हो, लेकिन अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको स्ट्रेटेजी की जरूरत है, ऐसा मैं समझ रहा हूँ, इसलिए अपने तरह से जो सही लग रहा है वो बता रहा हूँ, आपको सही लगता है तो फॉलो कर सकते हो। सबसे पहले आप क्या करोगे, एग्जाम स्टार्ट होगा तो सबसे पहले तो आपका स्ट्रेस होगा बहुत एकदम हाई आपका, और एक कट ऑफ का प्रेशर आपके ऊपर सबसे ज़्यादा बना हुआ होगा। तो एक एक क्वेश्चन जो आप मिस करोगे, गलत करोगे या छोड़ोगे, आपको नहीं आता होगा, वो आपको इतना स्ट्रेस में डालेगा कि आने वाले क्वेश्चन जो होंगे वो आपके लिए काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। यानी 100 क्वेश्चन अगर आपके आने वाले हैं और उसके अंदर आपको पता है कि मुझे अच्छा कोई पोस्ट चाहिए, मुझे तो मिनिमम मुझे 80 तो करेक्ट लाने हैं, यहाँ पर 80 करना है। कट ऑफ तो कम में चले जाएगी और इससे कम में चलेगी, लेकिन मेरिट में बनने के लिए आपको तो इतने अच्छे मार्क्स चाहिए। तो आप शुरू में अगर आपके 20 क्वेश्चन करते हो, उसमें से 10 क्वेश्चन आपको आते ही नहीं है, तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल कितना लो हो जाएगा कि भाई बचे हुए मुझे 80 में से तो अभी 70 करेक्ट करने हैं। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ सबसे पहले आप क्या करो, आपका जो सबसे ईजी सब्जेक्ट है, ईजी सब्जेक्ट सबसे ज़्यादा मैक्सिमम बच्चों का तो Reasoning ही होता है, तो Reasoning आपका सबसे ज़्यादा ईजी सब्जेक्ट है, तो पहले आप Reasoning उठाओगे, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर Reasoning का आर लिख दिया। Reasoning आप उठाओगे और टाइम मैनेज करोगे। टोटल टाइम मैंने आपको यहाँ पर बताया है 55 मिनट्स हमको देना है, हमने यहाँ पर 55 मिनट लिख लिया साइड में। अब हमने सबसे पहले Reasoning उठाया। Reasoning इसलिए उठाया क्योंकि हर बच्चे का सबसे ईजी सब्जेक्ट तो यही होता है। अब Reasoning में आपके आए हैं 25 क्वेश्चन, cpo वालों के लिए 50 क्वेश्चन। अब आपको इसको टाइम कितना देना है, मैंने बताया था Cgl के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, cpo वाले डबल कर लेंगे। Reasoning के लिए आप टाइम दोगे यहाँ पर 15 मिनट्स, ठीक है। 15 मिनट इनफ है आपका, क्योंकि आपका जो एनालॉजी का मिरर इमेज के जो क्वेश्चन होते हैं, वेन डायग्राम वाले क्वेश्चन होते हैं, डायरेक्शन वाले क्वेश्चन होते हैं, ये क्वेश्चन आपके कुछ सेकंड्स में ही सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। मिसिंग नंबर, नंबर में आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है, या सिलॉक्स में अगर आप कंफ्यूज होते हो तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है आपको। इसके अलावा टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन Reasoning में नहीं आते, Ssc में बैंकिंग में आते हैं जो सर्कल वाले होते हैं वहाँ पर ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता है, लेकिन यहाँ पर नहीं आता। इसलिए मैक्सिमम फिफ्टीन मिनट्स, मिनिमम आप कितना भी कम कर सकते हो उतना अच्छा है, जितना कम करोगे मैक्सिमम 15 मिनट्स आपको यहाँ पर दिया है मैंने। अब होगा क्या, Reasoning में आप 25 मिनट्स में या 15 मिनट्स में क्या करोगे, 25 क्वेश्चन आप करोगे, और 25 में से Reasoning में आपको 20 प्लस तो आपको आते ही होंगे, ठीक है। 20 प्लस क्वेश्चन आपको यहाँ पर आते ही होंगे 25 में से। तो अब होगा क्या, आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाएगा। आप देखोगे कि 100 में से 25 क्वेश्चन मैंने कर लिए और मुझे तो कंफर्म है कि 20 मेरे यहाँ पर करेक्ट ही हैं, ठीक है। तो आपको अब एकदम क्या रहेगा, एक रिलैक्स अंदर से सुकून वाली फीलिंग आएगी। आप उतने कॉन्फिडेंस के साथ अगला जो आपका सब्जेक्ट रहेगा उसकी तरफ बढ़ोगे। अब अगला सब्जेक्ट आपको कौन सा पिक करना है उससे पहले मैं आपको बता दूं 15 मिनट्स आप याद कैसे रखोगे। एग्जाम में तो आपका उल्टा काउंटिंग होता है वहां से 60 से, तो आप अपने पेपर पे पहले ही लिख लो वहां पर आंसर शीट के ऊपर स्टार्टिंग में कि 45 जैसे ही घड़ी में बजेंगे वहां पर माइनस में चलते चलते वैसे मुझे क्लिक हो जाएगा कि मेरा Reasoning का टाइम खत्म हो चुका है और अब मुझे अपने अगले टॉपिक की तरफ चलना है। तो अगला टॉपिक आपको कौन सा उठाना है, सेकंड नंबर पे आपको कौन सा इजी लगता है, सबसे डिफिकल्ट जो लगता है उसको आप लास्ट में छोड़ो। मैंने तो Maths को वैसे सबसे लास्ट में रखा हुआ है क्योंकि Maths आपका टाइम कंज्यूमिंग होता है और Maths ऐसी चीज़ है कि जो स्पीड में नहीं होती। आखिरी में उसको रखो कि आप सोचो कि भाई आराम से अब जो टाइम बचा है इसी में Maths करना है, इसके अलावा हमको कोई दूसरे सब्जेक्ट की तरफ नहीं जाना है, तो आपके पास घाई नहीं बचेगी, आप सब्र के साथ में इत्मीनान के साथ में Maths का पोर्शन करोगे, ठीक है। तो आपकी घड़ी में देखा आपने 45 मिनट्स रिमेनिंग बचे हैं, आपका Reasoning हो चुका है, 20 से प्लस क्वेश्चन आपने अच्छे से कर लिए हैं, आपका कॉन्फिडेंस अच्छा खासा हाई चल रहा है। सेकंड नंबर पर आप सेकंड ईजी सब्जेक्ट आपका उठाओगे, या तो English लोगे या फिर जीए लोगे। मैं यहाँ पर जीए लेता हूँ, ठीक है।
मैं यहाँ पर जीए उठा रहा हूँ, तो सेकंड नंबर पे हम लोग जीए जीए उठाएंगे। चलो यहाँ पर ये मिस हो गया। Reasoning के लिए हमने दिया था 15, ये नोट कर लो, और यहाँ पर 45 माइनस में आपको दिखेगा। सेकंड नंबर पे हम लोग जीए लेंगे। आप English भी ले सकते हो अगर इससे ज़्यादा ईजी आपको English लगता है। जीए मैंने क्यों लिया है वो अभी मैं आपको थोड़ी देर में एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। जीए हम लोग उठाएंगे। जीए के लिए मैक्सिमम हम लोग देंगे 8 मिनट्स। अब होगा क्या, 8 मिनट देंगे तो हमारा टाइम गया कितना, 23 मिनट मुश्किल से गए। आप घड़ी में देखोगे 37 बचे हुए हैं और 8 मिनट में आपका जीए हो जाएगा, क्योंकि वहां पर आपको आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता है, बस इतनी सी चीज़ें वहां पर होती है। तो आप देखोगे कि भाई 23 मिनट हुआ है और मेरे तो 50 क्वेश्चन हो चुके हैं, तो अभी तो आधा टाइम भी नहीं हुआ, 30 मिनट भी नहीं हुआ मेरे पास, तो अभी यहाँ पर 33 मिनट्स बाकी है, काफ़ी लंबा टाइम बाकी है मेरे पास, आधे से ज़्यादा टाइम बाकी है, और उसमें मुझे English और Maths ही करना है। तो आपका कॉन्फिडेंस हाई ही रहेगा, वो लो नहीं हो पाएगा। और Maths को अगर आप यहाँ पर ले लेते हो तो 20-25 मिनट आपके Maths में चले जाएंगे, 20 30 40 मिनट आप लोग देखोगे कि हो चुके हैं, और उसके बाद आप देखोगे यार 10-20 मिनट बचे हैं और मेरे पास अभी दो सब्जेक्ट मेरे बच्चे हैं, 50 आधा पेपर बचा है, तो थोड़ा कॉन्फिडेंस कम होगा। इसलिए इस सीक्वेंस में ही आप चलोगे तो बेटर होगा। अब जब आप जीए कर लोगे, जीए करने के बाद फिर अब आप उठाओगे English. अब English में क्या होगा, जीए पढ़ने के बाद आपके पास एक रीडिंग, एक हैबिट हो चुकी रहेगी, थोड़ा सा आप अपने फ्लो में रहोगे English पढ़ने के, ठीक है, क्योंकि जीए में क्वेश्चन क्वेश्चन ऑप्शन आप रीड करते हुए आए रहोगे स्पीड में English English, उसी तरह वही फ्लो आपका English में चालू होगा। और English के लिए मैं टाइम दूंगा यहाँ पर आपको 12 मिनट्स, बस 12 मिनट से ज़्यादा नहीं, क्योंकि अगर आपका synonym, antonym, one word, idiom and phrases, ठीक है, ये क्वेश्चन जो आते हैं ये 10 सेकंड में होने वाली चीज़ें हैं, क्योंकि अगर आपको इडम फ्रेज आता है तो आता है, सिनोनिम का एंटोनिम आपको पता है तो पता है, आप सिर्फ पढ़ोगे एक वर्ड पढ़ने में और उसका आंसर देखने में कितना 5 से 10 सेकंड लगेंगे मुश्किल से। ये फिर भी 12 मिनट मैंने ज़्यादा क्यों यहाँ पर रखा है, क्योंकि अगर आपका पैसेज और क्लोज टेस्ट आता है तो उसके लिए आपको 4 से 5 मिनट लगेंगे। तो 8 मिनट नॉर्मल क्वेश्चन के लिए और 4 से 5 मिनट मैंने रखे हैं English में आपके पैसेज के लिए और क्लोज टेस्ट के लिए। तो इस हिसाब से आपको फॉलो करना है। और 12 मिनट जब आप माइनस करोगे 37 से, आप घड़ी में देखोगे कि 25 मिनट्स आपका रिमेनिंग है और आपका 75% पेपर कंप्लीट हो चुका है। एटलीस्ट आपको आया नहीं आया वो तो आपके पढ़ाई के ऊपर डिपेंड करता है, मगर आप गो थ्रू हो चुके हो 75 क्वेश्चन से। अब आपको थोड़ा सा रिलैक्स लगेगा कि भाई मेरे पास तो 25 मिनट नीचे बचे हैं, 55 काउंट करूंगा तो 20 मिनट नीचे मुझे बचे हैं, ठीक है, और मेरे पास अब Maths है, तो आप आराम से Maths के 25 क्वेश्चन 20 मिनट्स में कर सकते हो, मोर देन इनफ है, मोर देन इनफ है 20 मिनट्स आपको Maths के लिए। और ऐसा नहीं है कि Maths का हर क्वेश्चन आपको करना ही है, Maths में 2 4 5 क्वेश्चन इस तरह से बनाए जाते हैं जो आपको नहीं ही करने होते हैं। वहां पर एग्जाम एग्जामिनर बनाता ही इसलिए कि यहाँ पर आपका टाइम कंज्यूम हो, वो आपका एग्जाम करने के लिए नहीं होते हैं वो क्वेश्चन, वो क्वेश्चन आपके छोड़ने के लिए होते हैं। और वो छोड़ने वाले क्वेश्चन English में भी हो सकता है, Maths में, जीए में और Reasoning में, हर जगह एक एक दो दो क्वेश्चन वो हो सकते हैं, तो वो आपको छोड़ने ही पड़ते हैं, फिजूल वहां पर टाइम वेस्ट नहीं करना होता, क्योंकि आपको आउट ऑफ नहीं लेना है। 100 में से अगर आप 80 भी लेते हो फिर भी आपकी मेरिट बनती है। तो आपको समझ में आना चाहिए कि कौन सा क्वेश्चन एग्जामिनर ने यहाँ पर मुझे छोड़ने के लिए दिया है। अब यहाँ पर आप इसको टोटल कर लोगे तो 55 आएगा। हमने हमारा टोटल टाइम होता है 65 मिनट हमने एक्स्ट्रा रखा था। अब अगर आपका लक बहुत अच्छा चल रहा है, लक आपका अगर बहुत अच्छा चल रहा है तो ये 5 मिनट आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, कॉन्फिडेंस लेवल हाई है, हैंग नहीं हुआ। तो अब ये 5 मिनट आपके पास अगर बचा ही हुआ है, वेस्ट नहीं हुआ इन सारी प्रॉब्लम्स में, तो इस 5 मिनट का आप वापस से यूटिलाइज करोगे। जो क्वेश्चन आपका टाइम कंज्यूम कर रहा था, जिसको आपने छोड़ दिया था, आप उसके पास वापस जाओगे, उसको चेक करोगे, ठीक है। आपका जो दुआ वगैरह रहेगा, बैठ के आराम से रिलैक्स पढ़ोगे, 5 मिनट रहेगा, पानी वगैरह पियोगे, मतलब आपको खुद को ऐसा लगेगा कि यार ये तो बहुत ईजी तरीके से हो गया। और अगर आप एक तरफ से चलोगे तो फाफलिंग हो जाएगी आपकी ज़्यादा, और कुछ भी नहीं, ठीक है ना। अगर आप नोट करना चाहो टाइमिंग को तो अपना प्लस माइनस करके टाइमिंग नोट कर सकते हो। Reasoning के लिए 15 मिनट्स, उसके बाद में सेकंड नंबर पे जी ए के लिए मैंने कहा था आपको 8 मिनट्स, उसके बाद थर्ड नंबर पे English के लिए आपको बताया हुआ है 12 मिनट्स, उसके बाद Maths के लिए आपको बताया हुआ है 20 मिनट। इस तरह टोटल आपको माइनस में अगर आप देखोगे तो 45, टाइमिंग पे जो आपका स्क्रीन पे शो होगा 37, 25 और 05, ठीक है, लास्ट में तो 05 आपको यहाँ पर शो होगा। स्क्रीनशॉट निकाल के आप लोग रख सकते हो। जो 5 मिनट बचेंगे वो आपका एक्स्ट्रा टाइम है, उसमें आप कुछ भी कर सकते हो आपके मन के हिसाब से, ठीक है। तो जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी आई होप के मैंने बता दिया। उसके अलावा एलिमिनेशन मेथड पे भी आप लोग ध्यान रखो। ऐसा क्वेश्चन जिसका आंसर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो उसको आप ऑप्शन से देखो। एटलीस्ट अगर आपने पढ़ाई की है तो ऑप्शन में 1 2 3 4 ऑप्शन आपके होते हैं, उसमें से एक ऑप्शन ऐसा होता है जो बिल्कुल फालतू होता है, जो देख के आपको पता रहता है यार ये तो हो ही नहीं सकता। दूसरा जो आपका रहता है वो थोड़ा सा 19-20, जरा सा भी आपने 20-30% भी पढ़ाई की है तो आपको पता चल जाएगा दो ऑप्शन गलत। आपका जो कंफ्यूजन होता है ना वो दो ऑप्शन में होता है, तो एटलीस्ट अगर आप दो ऑप्शन एलिमिनेट करते हो तो आपका 50-50 चांसेस यहाँ पर बन जाता है ना, 50-50 मामला आपका बन जाता है राइट और रॉन्ग होने का। तो इसमें आप तुक्का मार सकते हो। अगर आप एलिमिनेशन मेथड यूज़ करोगे और जो क्वेश्चन आपको नहीं आते उनमें अगर आप दो, आपको पता है कि दो क्वेश्चन ये ऐसे हैं जो मुझे कंफर्म पता है कि गलत हैं, तो आप उनको गलत करोगे और जो दो में आपका कंफ्यूजन है वहां पर बिल्कुल आप लगा सकते हो आपका तुक्का। 50-50% वाली बातें रहेगी, क्योंकि आपका माइनस ज़ीरो पॉइंट टू फाइव होगा, ठीक है, पूरा एक मार्क्स तो माइनस होगा नहीं, और थोड़ा सा आपको रिस्क वहां पर लेना ही पड़ेगा क्योंकि कट ऑफ बहुत ही डिफिकल्ट होती है और कंपटीशन भी काफ़ी ज़्यादा है, बच्चे एग्जाम्स का काफ़ी ज़्यादा टाइम से वेट कर रहे थे। चलो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी होती जा रही है, कोई क्वेश्चन अगर आपका होगा तो वो नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे बिल्कुल पूछ सकते हो, रिप्लाई देने की मैं सभी को कोशिश करूंगा। और कल जिन बच्चों का एग्जाम है, आने वाले टाइम में जिनका एग्जाम होगा, वो बच्चे प्लीज़ क्या क्वेश्चन आए थे वो क्वेश्चन पैटर्न जो भी वो बताना चाहें अपना रिव्यू वो नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, ताकि आने वाले जो बच्चों का एग्जाम आने वाले टाइम में रहेगा उनको इन्फॉर्म कर दिया जाए कि क्या क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्या पैटर्न आ रहा है, ठीक है। तो अभी आपको रिलैक्स करना है। आज लास्ट डे टिप्स आपका यही है कि बस आप कल के एग्जाम का पैटर्न बनाओ, अपना बैग बनाओ, अपने पास कोई ऐसी चीज़ मत रखो जिससे आपको वहां पर जाने के बाद प्रॉब्लम हो और फिजूल आप चीटिंग के मैटर में वहां फंसो, और चीटिंग करने की कोशिश मत करो, आपको 2 4 5 साल के लिए सीधा डिपार्ट कर दिया जाएगा।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी। लास्ट डे है, आराम करो, पूजा प्रार्थना करो, नमाज पढ़ो, जस्ट ठीक लगे वो करो, अच्छे काम करो, मन को शांति प्रोवाइड करो। अभी के लिए वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। Thank you, bye bye.